नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका आज के लेक्चर में। आज का लेक्चर अपन ने most important topic of NEET series में अल्कोहल, फिनॉल और ईथर का लेक्चर रखा है। मेरा नाम है योगेश जैन और आज हम लोग, हमारा जो लक्ष्य है ना वो क्या है, most important topic in alcohol, phenol and ether. कौन कौन से टॉपिक्स अल्कोहल, फिनॉल और ईथर में आपको रिवाइज करके जाने चाहिए, कहां कहां से आपको पीवाईक्यूज करके जाने चाहिए, कौन से टॉपिक्स के, कौन से टॉपिक्स आपको एनसीईआरटी से रिवाइज करने हैं। और इस चैप्टर में हम ऑलरेडी बहुत कुछ पढ़ चुके हैं, हाइड्रोकार्बन और हेलो एल्केन हेलो एरेन वाले में हम ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं इस चैप्टर को बहुत सारा। अभी बता देता हूं ना, अभी बता देता हूं। देखो सबसे पहले तो इसमें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट भी आ जाता है, यहां तक आपका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पूरा कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है ना। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में जो फंक्शनल ग्रुप होते हैं ना, उसमें कितने मोल्स ग्रिग्नार्ड के यूज होते हैं वो हमें पता होना चाहिए। जैसे सारे फंक्शनल ग्रुप में एक मोल ग्रिग्नार्ड का यूज होता है, लेकिन जो एसिड डेरिवेटिव होते हैं आरसीओ लिविंग ग्रुप, अब लिविंग ग्रुप क्या है, हेलोजन है, ओसीओआर मतलब एनहाइड्राइड है, एस्टर है, थ्री डिग्री अमाइड है, तो इस तरह के जो एसिड डेरिवेटिव होते हैं उसमें दो मोल ग्रिग्नार्ड के लग जाते हैं, कंप्लीट उसका एडिशन करने में दो मोल ग्रिग्नार्ड के लग जाते हैं। Leaving group CO leaving group में तीन मोल ग्रिग्नार्ड के लग जाते हैं और NH2 leaving group में दो मोल ग्रिग्नार्ड के लग जाते हैं। यहां तक आपका पूरा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आपको रिवाइज कर लेना है और ये ध्यान रखना आपको कि कितने मोल ग्रिग्नार्ड के यूज होते हैं। बात समझ में आ गई। फिर method of preparation of alcohol की बात करते हैं, उसमें कौन कौन से टॉपिक्स आपको रिवाइज करने हैं। तो हाइड्रोकार्बन में हम ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं acid catalyse hydration, OMDM reaction, oxymercuration, demercuration और hydroboration oxidation. Acid catalyse hydration में मार्कोनिकोव रूल लगता है विद रीअरेंजमेंट, तो यहां पे कार्बोकेटायन इंटरमीडिएट बनता है, रीअरेंज करके आपको आंसर करना है। ओएमडीएम में मार्कोनिकोव विदाउट रीअरेंजमेंट चलता है और एचबीओ में एंटी मार्कोनिकोव विदाउट रीअरेंजमेंट चलता है, है ना। और सिन एडिशन भी होता है तो उसका भी ध्यान रखना आप। फिर अल्काइल हैलाइड से भी आप अल्कोहल बना सकते हो, SN1 mechanism से भी और SN2 mechanism से भी। ऑलरेडी हम लोग हेलो एल्केन वाले चैप्टर में इसको कर चुके हैं, फिर से एक बार पीवाईक्यूज के थ्रू रिवाइज कर लेना, इसको भी पीवाईक्यूज के थ्रू रिवाइज कर लेना। SN1 में H2O या D2O से हम लोग करते हैं और SN2 में aqueous KOH, aqueous AgOH, aqueous NaOH या मोइस्ट Ag2O, इनसे हम लोग SN2 reaction कराते हैं। SN1 में कार्बोकेटायन बनता है, रीअरेंज होगा, वो सारी बात आपको पता है। SN2 में बस एक इन्वर्जन होता है। फिर कुछ कमर्शियल इंपॉर्टेंट अल्कोहल से जैसे मिथेनॉल हो गया और इथेनॉल हो गया। अब मिथेनॉल और इथेनॉल जो है वो आपको एनसीईआरटी से रीड करना है। एक पेज है, एक पेज है पूरा मिथेनॉल और इथेनॉल का, कमर्शियल इंपॉर्टेंट अल्कोहल का, अल्कोहल फिनॉल ईथर वाले चैप्टर में, वहां से आप लोग रिवाइज कर लेना, एक बार रीड कर लेना बस इसको। इसमें मिथेनॉल में आपको एक रिएक्शन मिलेगी जाइमेज, अच्छा इथेनॉल में मिलेगी जाइमेज वाली और मिथेनॉल में भी एक रिएक्शन मिलेगी, वो दोनों रिएक्शन आप लोग रिवाइज करके जाओगे, पढ़ के जाओगे, ठीक है ना। सीधे सीधे रिएक्शन पूछ लेता है।
फिर केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्कोहल की बात करते हैं तो अल्कोहल की reaction SOCl2 heat, SOCl2 pyridine heat, PCl5 heat, HCl plus ZnCl2 heat, ये मैं आपको हेलो एल्केन में ऑलरेडी रिवाइज करने को बोल चुका था, तो आपने कर ही ली होगी। एक बार फिर से पीवाईक्यूज लगा लेना, डार्जन रिएक्शन बताई थी। यहाँ एसएनआई मैकेनिज्म चलता है जिसमें रिटेंशन प्रोडक्ट बनता है। बाकी इन दोनों रिएक्शन में SOCl2 pyridine और PCl5 वाली में SN2 चलता है, HCl ZnCl2 वाली में मेनली SN1 reaction चलती है। यही लुकास टेस्ट के नाम से भी फेमस है बेसिकली। अब टेस्ट की बात करें तो एक तो लुकास टेस्ट और एक विक्टर मेयर टेस्ट, ये आपको रिवाइज करके जाना है। लुकास टेस्ट तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री अल्कोहल को डिफरेंशिएट करने के लिए। 3 डिग्री वाला इमीडिएटली देता है, 2 डिग्री वाला 5 से 8 मिनट में व्हाइट टर्बिडिटी देता है, और 1 डिग्री अल्कोहल 30 मिनट या गर्म करने पर या देता ही नहीं है, ठीक है ना। तो इसको आप रिवाइज करके जाए। फिर तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है E1 reaction of alcohol with concentrated H2SO4 heat. ये भी आप लोग हाइड्रोकार्बन वाले चैप्टर में method of preparation of alkene में ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हो, फिर भी एक बार प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर लेना। यहाँ रीअरेंजमेंट का इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है आपको कि यहाँ कार्बोकेटाइन बनेगा, रीअरेंजमेंट होगा, उसके बाद एल्कीन बनेगी, वो ध्यान रखना है। E1 वाली ज्यादा इंपॉर्टेंट है, E2 वाली उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर oxidation of alcohol very important, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है यहाँ पे oxidation of alcohol, strong oxidising agent और माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। वो सुना है ना आपने, PCC, PDC, copper heat, KMnO4H plus, वो सारे यहां पर मिल जाएंगे आपको। यहां कर लोगे तो फिर अल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक वाले में आपको दोबारा रिवाइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना। और एक रिएक्शन है एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन, नेम रिएक्शन है, तो इसको आप जरूर रिवाइज करके जाए। एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन सीधे सीधे क्वेश्चन बन जाता है यहां से भी। तो ये कुछ है केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अल्कोहल जो आपको रिवाइज करनी है, जिसमें से आप ये ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हो, नीचे वाला पोर्शन आपको रिवाइज करना है। बात समझ में आ गई। फिर बात करते हैं फिनॉल की। तो फिनॉल में मेथड ऑफ प्रिपरेशन में दो इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। एक तो डाउस प्रोसेस जो हेलो एरिन वाले चैप्टर में हम ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं, जहां बेंजाइन बनती थी बताया था आपको। तो डाउस प्रोसेस जहां पे वो टेम्परेचर प्रेशर बहुत इंपॉर्टेंट था, 623 केल्विन केल्विन और एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता था 300 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है ना, 623 केल्विन 300 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वो आपको याद होना चाहिए, सीधे सीधे पूछ लेता है। दूसरा क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड रीअरेंजमेंट, इसके आप पीवाईक्यू पीवाईक्यू लगा लेना, वहीं से आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। इंटरमीडिएट पे भी क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए बोल रहा हूं पीवाईक्यू से आपको पता चल जाएगा। फिर केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फिनॉल में नाइट्रेशन ऑफ फिनॉल और bromination of phenol. Nitration of phenol से क्या होता है कि ऑर्थो और पैरा नाइट्रोफिनॉल बनता है, तो उसमें बॉइलिंग पॉइंट का क्वेश्चन आ जाता है, तो वो बॉइलिंग पॉइंट का वो मतलब वैसे भी आ सकता है असर्शन रीजन टाइप में, तो वो आप रिवाइज करके जाए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से ही आपका रिवीजन हो जाएगा, इस साल भी पूछा था इसलिए बता रहा हूं। ब्रोमिनेशन ऑफ फिनॉल ये भी एक टेस्ट है जिसमें Br2 कार्बन डाइसल्फाइड के साथ कराओगे तो मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट बनते हैं, और पानी के साथ कराओगे Br2 की तो फिर वो पॉली सब्स्टिट्यूटेड व्हाइट प्रेसिपिटेट आता है, तो एक बार रिवाइज करके जाए। रीमर-टीमन रिएक्शन आपको पता ही है, वेरी फेमस रिएक्शन है, पढ़ के जानी है, जिसमें ऑर्थो और पैरा सैलिसिल अल्डिहाइड बनता है, ऑर्थो वाला मेजर बनता है।
कोलबेज रिएक्शन जहां पे ऑर्थोसैलिसिलिक एसिड पैरासैलिसिलिक एसिड बनता है, तो ये भी आप लोग रिवाइज करके जाएं। कोल्बे पढ़ते ही आप प्रिपरेशन ऑफ एस्पिरिन भी वहीं देख लेना, एस्पिरिन का प्रिपरेशन भी कोल्बे के बाद ही होता है, तो वो भी आप देख के जाएं एक बार। और फिनॉल के कौन कौन से टेस्ट आपको देख के जाने हैं, एक तो लीबरमान नाइट्रोसोफिनॉल टेस्ट जिसमें जीआरबी आता है, ग्रीन कलर, रेड कलर, फिर ब्लू कलर, और दूसरा फेरिक क्लोराइड टेस्ट जिसमें वॉयलेट कलर का कॉम्प्लेक्स बनता है। ये आपके method of preparation of phenol और केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फिनॉल है, इसको एक बार आप देख के जाएं इन रिएक्शंस को, तो पक्के से देख के ही जाएंगे आप, ठीक है। <clears throat> अच्छा, रीमर टीमन में वो इंटरमीडिएट भी पूछ लेता है, तो इंटरमीडिएट डाइक्लोरोकार्बिन बनती है, तो वो भी देख के जाना। फिर बात करते हैं method of preparation of ether की। Very important reaction Williamson ether synthesis, यहां से क्वेश्चन बन जाता है सीधे सीधे रिएक्शन कि अल्कोक्साइड आयन अल्काइल हैलाइड पे अटैक कर रहा है, एक तो वो क्वेश्चन बन जाता है कि प्रोडक्ट क्या बनेगा। फिर एक क्वेश्चन इस तरह का बन जाता है कि ये ईथर विलियमसन ईथर सिंथेसिस से बन सकता है या नहीं बन सकता, इस टाइप का क्वेश्चन बन जाता है। तो यहाँ पर एस एन टू रिएक्शन चलती है मेनली, तो उसका थोड़ा ध्यान रखें आप, है ना, एक बार रिवाइज करके जाए, एक ही रिएक्शन बोल रहा हूं, ज्यादा भी नहीं बोल रहा। केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ईथर में very important reaction of ether with HI, ठीक है ना, इसके भी आप सिर्फ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर लेना, पांच छह क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर में मिल जाएंगे, वो भी कर लोगे ना आपका काम चल जाएगा। Number of moles of HI consume, इसी रिएक्शन में कितने HI के मोल कंज्यूम होते हैं वो भी आप एक बार रिवाइज कर लेना बेटा, ठीक है ना। तो बस इतना ही था अल्कोहल, फिनॉल और ईथर में कि क्या क्या आपको रिवाइज करना है वो मैंने बता दिया। अब जैसे हाइड्रोकार्बन अपन ने पढ़ लिया ना, हाइड्रोकार्बन रिवाइज करने के बाद बाकी के चैप्टर्स में भी उसकी रिएक्शन रिपीट होती रहती है, हेलो एल्केन हेलो एरेन वाले की भी रिपीट होती रहती है। अब अल्कोहल फिनॉल ईथर का भी पता चल गया आपको, तो अल्डिहाइड कीटोन में दर्द और कम हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारा पोर्शन रिवाइज कर चुके हैं। बात समझ में आ गई? तो फिर मिलते हैं next chapter aldehyde ketone and carboxylic acid में। धन्यवाद।